पहला क्वेश्चन है, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में होते हैं। ऑप्शन है हमारे पास मस्तिष्क, सभी अंग, मेरुदंड या फिर मस्तिष्क तथा मेरुदंड। तो दोस्तों जो केंद्रीय तंत्रिका तंत्र होता है उसमें हमारे पास मस्तिष्क और मेरुदंड होते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो फोर है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है अपने पास, मनोग्रस्ति बाध्यता विकृति एक क्या है? ऑप्शन है हमारे पास समायोजन विकृति है, मनोविच्छेदी विकृति है, चिंता विकृति है या फिर काय प्रारूप विकृति है। तो जो मनोग्रस्ति बाध्यता विकृति है ये एक इसी प्रकार इस प्रकार की है जिसमें चिंता जो जाती है उससे रिलेटेड है, जैसे मेंटल इलनेस हम जिसको हम बोल सकते हैं। तो ये जो ऑप्शन नंबर अपने पास थर्ड है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, चिंता विकृति है, option number third. Next question की तरफ बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, सामूहिक अचेतन का संप्रत्यय ब्लैंक द्वारा दिया जाता था। ये कौन से जो सामूहिक अचेतन का संप्रत्यय किसके द्वारा दिया गया? ऑप्शन है हमारे पास स्किनर, पावलोव, फ्रायड, युंग। ये थोड़ा मिस्टेक है, इसको थोड़ा इग्नोर कीजिएगा। तो जो सामूहिक अचेतन है दोस्तों वो दिया गया था युंग के द्वारा। ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है अपने पास, वह मापनी जिसमें अंतराल के समस्त गुण के साथ परम शून्य भी हो कहलाती है। ऑप्शन है क्रमसूचक मापनी, नामित मापनी, अंतराल मापनी या फिर अनुपात मापनी। तो अंतराल हो और जिसमें परम शून्य भी हो तो दोस्तों वह होती है अनुपात मापनी। ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
फ्रायड के अनुसार हमारे मूल्यों का आंतरिक आंतरिकरण ब्लैंक में होता है। ऑप्शन है अहम में, इदम में, पराअहम में या फिर परिस्थितियों में। तो जो हमारे मूल्यों का आंतरिकरण होता है दोस्तों वो होता है पराअहम में। ऑप्शन नंबर जो थर्ड है इसका सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है अपने पास, व्यवहारवादी ब्लैंक ने कहा है, मुझे नवजात शिशु दे दो, मैं उसे डॉक्टर, वकील, चोर या जो चाहूँ बना सकता हूँ। कौन सा जो व्यवहारवादी व्यक्ति था इनमें से उसने ये बात कही है कि मुझे नवजात शिशु दे दो, मैं उसे डॉक्टर, वकील, चोर जो भी चाहे वह बना सकता हूँ। तो दोस्तों ये कथन जो है ये वॉटसन का है, यानी ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है अपने पास, ध्यान आकर्षित होने में ब्लैंक की प्रमुख भूमिका होती है। ऑप्शन है उद्दीपन की उपादेयता, उद्दीपन की तीव्रता, उद्दीपन की विश्वसनीयता, उद्दीपन की सवीर्यता। तो किसी भी, भी बच्चे का या व्यक्ति का ध्यान आकर्षित करने में किसका सबसे ज़्यादा ध्यान होता है? जो भी उद्दीपन है वो कितना तीव्र, उसकी इंटेंसिटी क्या है। तो ऑप्शन नंबर जो टू है उद्दीपन की तीव्रता, वो करेक्ट आंसर यहाँ हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। ब्लैंक छात्र में रुचि उत्पन्न करने की कला है। ऑप्शन है सहानुभूति, शिक्षण, समदृष्टि या फिर प्रेरणा। तो कौन ऑप्शन, चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से कौन से के द्वारा बच्चे में रुचि उत्पन्न की जाती है? तो ऑप्शन नंबर जो फोर है, प्रेरणा छात्र में रुचि उत्पन्न करने की एक कला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला है, ध्यान को केंद्रित करने की आंतरिक दशा है। ऑप्शन है नवीनता, अवधि, रुचि, आकार। तो दोस्तों ध्यान को आकर को केंद्रित करने की आंतरिक दशा होती है रुचि। रुचि के बिहाफ पे ही हम ध्यान आकर्षित कर पाते हैं या हमारा ध्यान आकर्षित अपने आप हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक परिस्थिति में अर्जित ज्ञान का दूसरी परिस्थिति में उपयोग कहलाता है। ऑप्शन है सीखने में हस्ता हस्तांतरण, सीखने की विधियाँ, सीखने में पठार, सीखने में रुचि। तो जो ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग होता है, मतलब एक परिस्थिति में हमने कोई चीज़ सीखी, हम उसको दूसरी परिस्थिति में भी उपयोग कर पा रहे हैं, तो उसको सीखने में स्थानांतरण, यानी ऑप्शन नंबर वन जो है ये कहेंगे, यानी यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन जो है ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है अपने पास, अनुभव द्वारा व्यवहार में परिवर्तन क्या कहलाता है? सीखना, स्मृति, प्रेरणा, चिंतन। तो अनुभव के द्वारा व्यवहार में जो परिवर्तन होता है ये है सीखने की डेफिनेशन। कोई भी आपसे पूछे कि सीखना क्या है, तो व्यवहार में जो परिवर्तन होता है उसको अपन सीखना कहते हैं, अनुभव द्वारा व्यवहार में परिवर्तन। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सांख्यिकी में वह रेखाचित्र जिसमें आकृतियों को स्तंभों द्वारा प्रदर्शित किया जाता है कहलाता है। ऑप्शन है आवर्ती बहुभुज, स्तंभाकृति, संचयी आवर्ती या फिर रेखा चित्र। तो दोस्तों जो जो सांख्यिकी होती है उसमें स्तंभों को द्वारा जो निरूपित किया जाता है उसको अपन कहते हैं स्तंभाकृति, यानी ऑप्शन नंबर टू जो है वो अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अगला है, विकास की किस अवस्था में बुद्धि का अधिकतम विकास होता है? ऑप्शन है शैशवावस्था, बालावस्था, प्रौढ़ अवस्था या फिर किशोर अवस्था। तो बुद्धि का जो विकास है दोस्तों अधिकतम होता है बाल्य अवस्था में। ऑप्शन नंबर टू यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं। अगला है, शिशु का अधिकांश व्यवहार आधारित होता है। ऑप्शन है नैतिकता पर, मूल प्रवृत्ति पर, वास्तविकता पर या फिर ध्यान पर। तो जो शिशु का व्यवहार है, मूल व्यवहार, वो अधिकांशतः डिपेंड करता है उसकी जो मूल प्रवृत्ति होती है उसके ऊपर, यानी ऑप्शन नंबर जो वन सॉरी टू है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं, अंतर्दृष्टि यानी सूझबूझ जो होती है द्वारा सीखने के सिद्धांत में कोहलर ने प्रयोग किया था। ऑप्शन है वन मानुषों पर, कुत्ते पर, बिल्ली पर या फिर चूहे पर। तो ये जो कोहलर ने अपना प्रयोग किया था ये दोस्तों किया था वन मानुषों पर, यानी ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला है, यह आवश्यक नहीं है कि उच्च बुद्धि लब्धि वाले बच्चे ब्लैंक में भी उच्च होते हैं। ऑप्शन है अध्ययन में भी, सृजनशीलता में, विश्लेषण करने में या फिर अच्छे अंक प्राप्त करने में। तो ज़रूरी नहीं है कि जो बच्चे बुद्ध उच्च बुद्धि लब्धि वाले होते हैं वो सृजनशील भी होते हैं। तो ऑप्शन नंबर अपना टू करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
नेक्स्ट है अधिगम में ब्लैंक ने प्रभाव का नियम दिया। लर्निंग में, लर्निंग जो थ्योरीज हैं दोस्तों उनमें प्रभाव का जो नियम है वो किसने दिया था? तो ऑप्शन है स्किनर, पावलोव, वॉटसन, थॉर्नडाइक। तो अधिगम में दोस्तों प्रभाव का नियम दिया था थॉर्नडाइक ने। ऑप्शन नंबर फोर जो है वो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है निम्न में से किस विधि का उपयोग स्मृति के मापन के लिए नहीं किया जाता है? ऑप्शन है तार्किक विधि, प्रत्याहन विधि, पहचान विधि, पुनः सीखना विधि। तो दोस्तों स्मृति के मापन के लिए प्रत्याहन, पहचान, पुनः सीखना सभी का प्रयोग किया जाता है। तो तार्किक विधि जो है वो अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसका मापन स्मृति मापन के लिए प्रयोग नहीं किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला है जो टी ए टी होता है, प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण टेस्ट जो होता है का विकास ब्लैंक द्वारा किया गया था। ऑप्शन है होल्ट्जमैन, साइमंड, मरे, बेलक। तो जो टी ए टी है उसका जो क्या बोलते हैं विकास था दोस्तों वो किया गया था मरे के द्वारा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो थर्ड है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है अपने पास, मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में सबसे बड़ा योगदान है। ऑप्शन है शिक्षित, शिक्षक केंद्रित शिक्षा, विषय केंद्रित शिक्षा, क्रिया केंद्रित शिक्षा या फिर बाल केंद्रित शिक्षा। तो बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। तो बाल केंद्रित शिक्षा में मनोविज्ञान का बहुत बड़ा रोल है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। निम्न में से कौन सा वृद्धि और विकास के सिद्धांतों से संबंधित नहीं है? ऑप्शन है वर्गीकरण का सिद्धांत, निरंतरता का सिद्धांत, समन्वय का सिद्धांत, व्यक्तिगतता का सिद्धांत। तो जो वृद्धि और विकास के सिद्धांत हैं उनमें दोस्तों जो वर्गीकरण का सिद्धांत है ये संबंधित इससे नहीं है। तो ऑप्शन नंबर वन जो इसका है करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों आज इतने ही 21 क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चंस आपको अच्छे लगे हों, आपको लगता है कि हाँ कुछ न कुछ नॉलेज आपकी बढ़ी है इन क्वेश्चन से, तो शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। और हमारे चैनल पे नए हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब भी कर जी कर दीजिए। और अगली वीडियो तक दोस्तों खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, टेक केयर, बाय बाय।